अचानक नहीं आएगी मौत जीवन का अंती मटल सत्य है मृत्यू जिस व्यक्ती ने इस धर्ती पर जनम लिया है उसे एक दिन अवश्य ही सनश्वर शरीर दे को त्यागना पड़ता है श्रीमत भागवत में श्री कृषिन ने भी यही संदेश दिया है कि आत्मा अमर है और यह देह नश्वर है कभी कभी कुछ लोगों को अस्मय ही मृत्यू का शिकार होना पड़ता है अस्मय मृत्यू से बचने के लिए शिव पुरान में कई उपाय बताए गए है शिव पुरान के अनुसार अस्मय या अचानक होने वाली मृत्यू से बचने के लिए शनी आराधना सर्वश्रेष्ठ हुपाय है शनी देव अस्मय मृत्यू से बचाने में सक्षम है शनी देव को प्रसंद करने के लिए सर्वश्रेष्ठ दिन है शनिवार इस दिन भगवान शनी के निमित पूजन करने वाले व्यक्ति को अस्मय मृत्यू का भय नहीं रहता है। इसके साथ ही ज्योतिश संबंधी कुंडली के कई दोश भी इनकी आराधना से शान्त हो जाते हैं। सबसे करूर माने जाने वाले शनी से कृपा प्राप्त करने के लिए शनिवार के दिन विशेश पूजन करें। शनी के निमित शनी की वस्तूओं का दान करें। इसके अतिरिक्त भगवान शिव को जल में तिल डालकर अर्पित करें। शिव जी के साथ हीश निदेव की आराधना से व्यक्ति अकाल मृत्यू से बच सकता है। इस प्रकार प्रतियक शनिवार को यह उपाय करने से अकाल मृत्यू का खत्रा टल जाता है और व्यक्ति को लंबी आयू प्राप्त होती है। यह उपाय शिव पुरान में दिया गया है अत इसमें शंका और संदेह न करें अन्य था इस उपाय का उचित पुन्य प्राप्त नहीं हो सकेगा